दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आपको भी flipkart का गिफ्ट वाउचर मिला है और गिफ्ट वाउचर को आप जो है अपने flipkart में ऐड करना चाह रहे हैं तो किस तरीके से ऐड करेंगे। तो आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा कि किस तरीके से आपको जो है आपका जो गिफ्ट वाउचर यानी गिफ्ट कार्ड होता है उसको आप किस तरीके से जो है अपने flipkart में ऐड करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं कि किस तरीके से जो है आपको flipkart में जो है आपका गिफ्ट कार्ड ऐड करना है। तो दोस्तों, इसके लिए देख सकते हैं सबसे पहले कि अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं लिखा हुआ है ऐड अ गिफ्ट कार्ड। तो गिफ्ट कार्ड आपको जो है आपके मैसेज या फिर ईमेल में दिया जाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पास यहाँ HDFC bank की तरफ से जो है मेरे को एक हज़ार रुपये का जो है गिफ्ट कार्ड दिया गया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लिखा हुआ है ई गिफ्ट कार्ड कोड और यहाँ पे फेस वैल्यू वन थाउजेंड की दी हुई है। जो मेरा गिफ्ट कार्ड है वो एक हज़ार रुपये का है और उसका पिन, तो ये पिन होती है और एक्सपायरी डेट इसका एक साल रहता है। जैसे कि मान लीजिए जो भी डेट को आपको मिल रहा है उससे एक साल तक के लिए वो वैलिड रहता है। तो जो मेरा गिफ्ट कार्ड नंबर है इसको मैं यहाँ से इस तरीके से कॉपी कर लेता हूँ। आपके पास भी अगर मैसेज या फिर आपके मेल पे आया हुआ है, जैसा कि मेरे को HDFC bank की तरफ से ये जो है दिया गया है। तो आपको करना क्या होगा, आपका जो flipkart होता है, जैसे कि यहाँ मेरा flipkart ओपन है, तो आपका जो flipkart होता है जब भी आप ओपन करते हैं तो कुछ इस तरीके से जब आप प्रोफाइल में आते हैं तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलता है गिफ्ट कार्ड का। तो आप देख सकते हैं लिखा हुआ अभी यहाँ पे जो मेरा गिफ्ट कार्ड यहाँ पे जो बैलेंस है वो ज़ीरो है और ये लिखा हुआ है gift add flipkart gift card. तो यहाँ मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ गिफ्ट कार्ड नंबर और गिफ्ट कार्ड पिन। तो जैसा कि हमारे जो मेल में आपने देखा था कि गिफ्ट कार्ड नंबर था और गिफ्ट कार्ड पिन था, तो वो हमको यहाँ पे एंटर करना है। जैसे कि मैंने कॉपी किया था तो मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे जो हमारा गिफ्ट कार्ड का पिन है तो वो पिन हम यहाँ पे डाल देते हैं। तो हमारा जो पिन था वो पिन को भी हम यहाँ एंटर कर लेते हैं। पिन को भी हमने यहाँ पे एंटर कर लिया है। अब देख सकते हैं यहाँ लिखा हुआ है अप्लाई, तो हम यहाँ अप्लाई के ऑप्शन पे इस तरीके से क्लिक कर देते हैं। जैसे ही हम अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं देख सकते हैं गिफ्ट कार्ड ऐड सक्सेसफुली। अब आप देख सकते हैं यहाँ मेरा गिफ्ट कार्ड का जो बैलेंस है अभी ज़ीरो था, यहाँ पे वन थाउजेंड रुपीज़ हो गया है और वन कार्ड है यहाँ पे और एक्सपायरी इसका डेट जो दिखा रहा है अट्ठाईस मई दो हज़ार पच्चीस। तो यहाँ पे जो है मैंने अपने गिफ्ट कार्ड को यहाँ बहुत ही आसान तरीके से ऐड कर लिया है। तो दोस्तों अगर आपको भी बैंक या फिर किसी भी तरीके से आपको जो है गिफ्ट कार्ड या वाउचर मिला हुआ है तो आप उसको flipkart में कैसे ऐड करेंगे, आज की इस वीडियो में मैंने यही बताया है। और ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय माता की।